सीरियल दिल से दिल तक में तानी सेजल पाउनी के प्लान को फेल कर देती है और वो पार्थ को दादाजी के गुस्से से बचा लेती है सीरे दिल से दिल तक में आप लोग ने देखा कि पार्थ ने सेजल पर हाथ उठा दिया है जिया सेजल ने तानी को स्केट्स पहनाया था और उसे सीडियो से धक्का दे दिया था इसके वज़े से वो सीडियों से गिरने वाली होती है कि सही समय पर वहां पार्थ आके उसे बचा लेता है पार्थ को जैसे ही पता चलता है कि ये सब सेजल ने किया है तो वो उस पर बहुत गुसा होता है और वो उस पर हात उठा देता है पार्थ को याद आता है कि कैसे सौरवी ऐसे ही सीडियों से गिरी थी और उसका मिस्केरज हो गया था और वहां से उसकी जिंदगी बदल गई और अब पार्थ वही चीज तानी के साथ नहीं होने दे सकता है क्योंकि तानी के पेट में उसका अपना बच्चा है इस बात के बारे में सोचकर पार्थ सेजल पर हाथ उठा देता है पाउनी और सेजल दोनों ही इस बात का बहुत बड़ा फादा उठाते हैं और बहुत बड़ा सीन क्रियेट कर देते हैं वो दोनों घर में बहुत बड़ा ड्रामा कर देते हैं इस बात को लेकर कि पार्थ ने पार्ट ने सेजल पर हाथ उठाया है। वो पार्ट पर चिलाने ही वाले होते हैं लेकिन तभी तानी वहां आ जाती है। और वो आके उन्हें सारी बाते बता देती है। सेजल तक में आप लोग ने देखा कि पार्ट ने सेजल पर हाथ उठा दिया है। जिया सेजल ने तानी को स्केट्स पहनाया था और उसे सीडियो से धक्का दे दिया था। जिसके वज़े से वो सीडियो से गिरने वाली होती है कि सही समय पर वहां पार्ट आके उसे बचा ले और अब पार्थ वही चीज तानी के साथ नहीं होने दे सकता है क्योंकि तानी के पेट में उसका अपना बच्चा है इस बात के बारे में सोचकर पार्थ सेजल पर हाथ उठा देता है पाउनी और सेजल दोनों ही इस बात का बहुत बड़ा फादा उठाते हैं और बहुत बड़ा scene create कर देते हैं वो दोनों घर में बहुत बड़ा drama कर देते हैं इस बात को लेकर कि पार्थ ने सेजल पर हाथ कैसे उठाया दादा जी भी ये बात जानकर हैरान हो जाते हैं कि पार्थ ने सेजल पर हाथ उठाया है वो पार्ट पर चिलाने ही वाले होते हैं लेकिन तभी तानी वहां आ जाती है और वो आके उन्हें सारी बाते बता देती है कि सेजल ने कैसे उसके साथ क्या क्या किया ये बाद सुनकर दादा जी शान्त हो जाते हैं पार्थ बहुत खुश हो जाता है कितानी ने दादा जी के गुसे से उसे बचा लिया वेले शोर से जुरी सारी अब्डेट्स जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब आए